हे गाइज, इस वीडियो में हम लोग c language में पैटर्न बनाने का प्रोग्राम बनाएंगे nested loop का यूज़ करते हुए। तो आइए देखते हैं सबसे पहले कि क्या पैटर्न हमें प्रिंट करना है, देन उसका लॉजिक क्रैक करते हैं और फिर कोड लिखते हैं। सो गाइज, जो पैटर्न हमें प्रिंट करना है वो पैटर्न ये है 5 5 4 5 4 3 5 4 3 2 5 4 3 2 1। Now guys, वही चीज़ कि आई और जे को आपको आइडेंटिफाई करना है। तो आई कैसे आइडेंटिफाई होगा ये मैंने आपको बताया, या तो शुरुआत बदल रही होगी हर लाइन की या हर लाइन की एंडिंग चेंज हो रही होगी, दोनों में से कोई एक चीज़ बदल रही होगी, दैट इज़ आई। तो शुरुआत तो नहीं बदल रही, सब जगह हर लाइन 5 से शुरू हो रही है। एंडिंग की बात करें तो पहले 5 पे एंड हुआ है, फिर 4 पे, फिर 3 पे, फिर 2 पे, फिर 1 पे, दैट इज़ आई। सो आई का जो लूप चलेगा वो कहाँ से कहाँ तक चलेगा, 5 से 1 तक। देन हम बात करते हैं हर लाइन में वैल्यूज़ अलग अलग प्रिंट हो रही हैं, जैसे यहाँ पे पहली लाइन में 5, फिर 5 4, फिर 5 4 3, दैट मीन्स ये जे की वैल्यूज़ हैं। अगर यहाँ पे ऐसा होता कि प-, अ, पहली लाइन में 5 है, फिर दूसरी में 4 4, फिर तीसरी में 3 3, दैट मीन्स आई की वैल्यू होती। तो जे की वैल्यू जो है वो हर बार स्टार्ट कहाँ से हो रही है, 5 से, और ख़त्म कहाँ पे हो रही है। देखिए आई की वैल्यू जब 5 है तो जे 5 से चालू होकर 5 पे ही ख़त्म हो गया। आई की वैल्यू जब 4 है तो जे 5 से चालू हुआ है, ख़त्म कहाँ हुआ है, 4 पे। आई की वैल्यू जब 3 है तो जे चालू हुआ है 5 से, ख़त्म कहाँ हुआ है, 3 पे। दैट मीन्स जे बराबर 5 से चालू होकर कहाँ तक जा रहा है, आई तक। So this is the logic. आइए कोड करते हैं इसके लिए। So guys, developer C plus plus शुरू करता हूँ। Okay, and hash include stdio.h main function and return 0. This is our code. Now हमने I और j वेरिएबल ले लिया। I को कहाँ से कहाँ तक चलाया हमने, 5 से लेके 1 तक। तो I बराबर 5 से I greater than equal to 1, I minus minus, and j को कहाँ से कहाँ तक चलाया हमने, 5 से लेकर के I तक। दैट मीन्स j बराबर 5 से j greater than equal to I तक, j minus minus, and print करवा दिया हमने j की वैल्यू को, and return, uh, sorry print f line change करवा दी, यहाँ पे बैकस्लैश एन लगा दिया। ओके, नाउ एक बार ड्राई रन कर लेते हैं, देन इसके कोड को हम एग्जीक्यूट करेंगे। सो गाइज, सबसे पहले देखिए आई की वैल्यू क्या हुई, 5। कंडीशन चेक हुई I greater than equal to 1 है क्या, ट्रू है, अंदर आ गया। जे कहाँ से स्टार्ट हो गया, 5 से। कंडीशन चेक हुई J greater than equal to I है क्या। अब देखो जे भी 5 है और आई भी 5 है, तो ये लूप कहाँ से कहाँ तक चला, केवल 5 से 5 तक। देन जे की वैल्यू 4 होएगी, 4 होते J greater than equal to I की कंडीशन फॉल्स, तो इस लूप से बाहर आया, न्यू लाइन प्रिंट करेगा, यानी आउटपुट में लाइन चेंज हो जाएगी। फिर कहाँ जाएगा, आई माइनस माइनस पे। इसके बाद कहाँ पहुँच गया ये, आई माइनस माइनस पे। तो आई की वैल्यू कितनी होगी गाइस? चार। कंडीशन चेक हुई, I greater than equal to one है क्या? ट्रू है। लूप के अंदर आया, जे बराबर पाँच से J greater than equal to I, I कितना है अपने पास? चार। दैट मीन जे बराबर पाँच से कहाँ तक चलेगा? चार तक। तो पाँच से लेके चार तक काउंटिंग प्रिंट करी। फिर जे की वैल्यू यहाँ पे घट के तीन हो जाएगी, तीन पे J greater than equal to I की कंडीशन फॉल्स होगी। जे वाले लूप से बाहर आएगा, न्यू लाइन प्रिंट करेगा, यानी आउटपुट में लाइन चेंज होगी। उसके बाद वापस कहाँ पहुँच जाएगा? आई माइनस माइनस पे। तो आई की वैल्यू चार थी, अब घट के कितनी रह गई? तीन। कंडीशन चेक हुई, I greater than equal to one है क्या? ट्रू है। अंदर आएगा, जे बराबर पाँच से J greater than equal to I तक चलेगा। दैट मीन्स आई की वैल्यू तीन है तो कहाँ तक चलेगा? तीन तक। क्या प्रिंट करने वाला है ये? पाँच चार तीन। फिर जे की वैल्यू दो, दो होते ही J greater than equal to I की कंडीशन फॉल्स। जे के लूप से बाहर आया, न्यू लाइन पे गया, वापस ऊपर गया, आई माइनस माइनस, आई की वैल्यू घट के अब तीन से कितनी रह गई? दो। कंडीशन चेक हुई, I greater than equal to one है क्या? ट्रू है। अंदर आ गया, जे बराबर पाँच से कहाँ तक चलेगा? J greater than equal to I तक, यानी टू तक। तो इस बार क्या प्रिंट करेगा? पाँच चार तीन दो। फिर जे की वैल्यू वन, वन होते ही J greater than equal to I की कंडीशन फॉल्स। लूप से बाहर आया, न्यू लाइन पे गया, वापस ऊपर गया, आई माइनस माइनस, आई की वैल्यू थी दो, दो से कट के रह गई एक। कंडीशन चेक हुई, I greater than equal to one है क्या? ट्रू है। अंदर आएगा, जे बराबर सेट हो गया five, J greater than equal to I तक चलेगा, मतलब ग्रेटर देन इक्वल टू वन तक चलेगा। तो क्या प्रिंट कर देगा ये? Five four three two one. Then J की वैल्यू जीरो, जीरो होते ही J greater than equal to I की कंडीशन फॉल्स। लूप से बाहर आया, न्यू लाइन प्रिंट करी, वापस कहाँ गया? आई माइनस माइनस पे। आई की वैल्यू वन थी, घट करके रह गई जीरो। अब कंडीशन चेक हुई, I greater than equal to one है क्या? ये कंडीशन फॉल्स हो गई, तो आई वाले लूप से बाहर आएगा, रिटर्न जीरो पे जाएगा, प्रोग्राम खत्म। सो इस तरीके से हमारा आउटपुट जनरेट करेगा। नाउ गाइज इसको मैं सेव करके रन करवा देता हूँ। सो सेव किया मैंने इसको, pattern two and C source file. Now इसको हम कंपाइल एंड रन करवा देते हैं and this is our output. ठीक है गाइज। सो गाइज ये था हमारे पास सी में इस पैटर्न को प्रिंट करने के लिए प्रोग्राम। उम्मीद करता हूँ आपको ये प्रोग्राम समझ आया होगा। कोई भी डाउट रह जाता है इस वीडियो पर कमेंट कीजिए, मैं आपके डाउट को दूर करने की कोशिश करूँगा।